कि हर वो चीज जो नई है, हर वो चीज जो नई है वो आपको पैसा बनाकर दे सकती है। जिस बिजनेस में मजदूर घुस चुका होता है ना, वो उसके प्रॉफिट को उस लेवल पे लाके खड़ा कर देता है जिस लेवल की सैलरी पर वो काम करता था। क्योंकि वो आठ घंटे काम करता है तब पच्चीस मिलते हैं, और दो चार घंटे काम करने के बाद ही पच्चीस मिल जाएं तो वो सेटिस्फाई है। देखिए, मैं Dr. Amit Maheshwari सबसे पहले आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज जिस विषय पर हम बात करने वाले हैं वो है एक कंपनी का कॉर्पोरेटाइजेशन कैसे होता है, और मैं चाहूंगा कि बीच बीच में जो बात मैं कहूं आप मेरा उसमें साथ भी दें। इस दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक ऑर्डिनरी और एक एक ऑर्डिनरी और दूसरा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। लेकिन ये बात सब लोगों को पता है, बहुत कम लोगों को पता है कि लोग तीन तरह के होते हैं, ऑर्डिनरी, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और अल्फा मैन। अल्फा मैन वो होता है जिसके पास वो शक्ति होता है कि वो जिस व्यक्ति को सफल बनाना चाहे वो बना सकता है। ऑर्डिनरी आदमी जीवन सामान्य जीता है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी व्यक्ति जीवन को सामान्य दौर से उठाकर कुछ ऊपर लेकर जाता है। लेकिन अल्फा मैन जो होता है ना, वो खुद का जीवन तो सफल करता ही करता है, साथ में अपने साथियों का जीवन भी सफल करता है। मैंने अपने जीवन में प्रयास किया अल्फा मैन बनने का, पर अल्फा मैन मैं नहीं बन सका। लेकिन मुझे ये पता था जो काम आप नहीं कर सकते यदि ऐसे लोगों को साथ में ले लें तो उन लोगों का सानिध्य आपको वहां तक पहुंचा देगा। तो मैंने अपने जीवन में एक ही नियम बनाया कि कौन-कौन से अल्फा मैन हैं जो यदि मेरे संपर्क में आ जाएं या मैं उनके संपर्क में आ जाऊं तो अल्फा मैन ना होते हुए भी अल्फा मैन ग्रुप में शामिल होने के बाद कहीं ना कुछ प्रभाव मेरे पर पड़ता रहेगा। और वो थोड़ा-थोड़ा प्रभाव जब मुझ पर पड़ने लगा तो धीरे-धीरे ग्रोथ की संभावनाएं बढ़ने लगी। क्योंकि आज भी मेरे साथ के काफ़ी सारे फ्रेंड्स home tuition ही पढ़ाते हैं, कोचिंग इंस्टीट्यूट ही चलाते हैं। सबसे पहले मेरी शुरुआत हुई उन्नीस सौ निन्यानवे में। मैंने स्टार्ट किया अपना एक छोटा सा home tuition का बिजनेस, और बिजनेस नहीं कह सकते क्योंकि home tuition एक इंडिविजुअल आइडेंटिटी होती है। home tuition पढ़ाने में ना मुझे एक बात समझ में आई कि home tuition जब तक मैं पढ़ाता रहूंगा मेरा टाइम आवर्स के हिसाब से बिकेगा, और मेरे पास नंबर ऑफ आवर्स जो है ना वो लिमिटेड हैं। एक घंटा बैच, दो घंटे बैच, तीन घंटे बैच, आठ घंटे पढ़ाने के बाद भी मेरा समय लिमिटेड रहने वाला है। तो मुझे समझ में आया कि केवल अपने समय को बेचकर पैसा नहीं कमाया जा सकता। ये केवल तभी संभव है जब मैं समय को खरीदना शुरू करूं, क्योंकि जिस व्यक्ति ने मुझे पैसे दिए थे उसने मेरे समय को खरीदा था। और मैंने डिसाइड कर लिया नेक्स्ट ईयर कि I will go for my own institute. मैं अपना खुद का इंस्टीट्यूट शुरू करूंगा और अपने जैसे टीचर्स को अपॉइंट करके अपने सेंटर को रन करके टीचर्स का समय खरीद कर और विद्यार्थियों को बेचना शुरू करूंगा। और नेक्स्ट ईयर 2000 में मैंने अपना कोचिंग इंस्टीट्यूट शुरू किया, जिसकी शुरुआत एक दस बाई दस के कमरे से हुई। और प्रदीप जी यहाँ पर बैठे हुए हैं, इसके प्रत्यक्ष साक्षी हैं उस पूरी जर्नी के, पूरी स्टोरी के कि कैसे हमने ज्ञान इंस्टीट्यूट के का शुभारंभ किया। धीरे धीरे बैचेस बढ़ने लगे, स्टूडेंट्स की संख्या बढ़ने लगी, एक कमरे से दो कमरे हुए और दो कमरों से हम लोग सत्रह कमरे के इंस्टीट्यूट तक पहुंचे। और मुझे ये समझ में आया कि जब तक मैं खुद पढ़ा रहा था तब तक मैं अपने समय को बेच रहा था, और खुद पढ़ाने के हिसाब से मेरे पढ़ाने की एक लिमिटेशन थी आठ से नौ घंटे। मैं तो तैयार था सोलह घंटे पढ़ाने के लिए, पर स्टूडेंट भी तो चाहिए रात के दो बजे पढ़ने वाले।
तो वो संभव नहीं था। तो लोगों के समय को खरीदकर हम इजाफा करते गए। हमें समझ में आया कि अगर एक ही जगह पर काम करने की क्षमता को बढ़ाते जाएंगे तो जीवन में कभी बहुत बड़े पैमाने पर नहीं पहुंचेंगे। क्योंकि मान लीजिए आप ये सोचते हैं कि दिल्ली के किसी एक सेंटर पर आप पढ़ा रहे हैं और उस सेंटर पर डेढ़ सौ दो सौ बच्चे आते हैं, तो पूरी दिल्ली में तो दसवीं और बारहवीं के दो लाख से ज़्यादा बच्चे पास होते हैं। यदि हम अलग अलग क्षेत्र में जाना शुरू कर दें तो पढ़ाने के साथ साथ हम और लोगों को रोजगार देके उन क्षेत्रों से व्यापार करना शुरू कर देंगे। और हमने डिसाइड किया अपने इंस्टीट्यूट की फ्रेंचाइजी करने के लिए। उस समय पर हमें फ्रेंचाइजी के बारे में कोई नॉलेज नहीं थी कि फ्रेंचाइजी बिजनेस क्या होता है। और जब हमने हमारे सेंटर को फ्रेंचाइजी करना शुरू किया तो सामने वाले व्यक्ति ने बिजनेस प्रपोजल मांगा और प्रपोजल रिजेक्ट हो गया, क्योंकि हमें पता ही नहीं है फ्रेंचाइजी प्रपोजल होता क्या है। हमें तो ये पता है कि भाई साहब मैं सेंटर चला रहा हूँ, मैं दो लाख रुपए कमा रहा हूँ, आप मेरे साथ आ जाओ, दस परसेंट लूंगा और आपको भी सेंटर खुलवा दूंगा। तो जो लोग जानते थे वो मेरे साथ आए, लेकिन जो लोग एक बिजनेस के रूप में देखते थे, जो फाइनेंशियल्स को देखते रहे, वो साथ नहीं आए। सबसे पहले हमने एक साल के अंदर चार इंस्टीट्यूट डेवलप किए पूरे दिल्ली में, और धीरे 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 उन चार इंस्टीट्यूट के माध्यम से दिल्ली के बाद हरियाणा, पंजाब, राजस्थान, बिहार, आसाम, वेस्ट बंगाल और साथ साथ फिर हम लोग पहुंचे उत्तराखंड में। और हमने अट्ठावन इंस्टीट्यूट पूरे इंडिया में डेवलप किए केवल तीन साल में, क्योंकि मुझे पता था कि जो काम आप करना जानते हैं ना, उसको जितनी स्पीड से करेंगे उतना ज़्यादा फ्लो आपके पास अच्छा होने वाला है। और उस फ्लो के माध्यम से हम पूरे भारतवर्ष में सेंटर बना चुके थे। दो हज़ार एक में ही हमने टेक्निकल एजुकेशन इंट्रोड्यूस किया था, क्योंकि हर वो चीज़ जो नई है, हर वो चीज़ जो नई है वो आपको पैसा बनाकर दे सकती है। जब तक वो चीज़ सामान्य होगी ना, तो लोगों की भीड़ उस व्यापार में होगी, उस चीज़ में होगी और वो नॉर्मल बिजनेस हो जाएगा। तो हम लोगों ने टेक्निकल एजुकेशन शुरू किया। मोबाइल इंडस्ट्री बिल्कुल नहीं आई थी। कहते तो हैं जब तक वो चीज़ नई है वो पैसा बना सकती है, और जब वो चीज़ पुरानी या सामान्य हो जाएगी वो पैसा बनाने में असमर्थ हो जाएगी, क्योंकि सामान्य आय कमाने वाले लोग जिस व्यापार में घुसेंगे वो आपकी इनकम को ड्रॉप करके अपने लेवल पर लाकर खड़ा कर देंगे। जिस बिजनेस में मजदूर घुस चुका होता है ना, वो उसके प्रॉफिट को उस लेवल पर लाके खड़ा कर देता है जिस लेवल की सैलरी पर वो काम करता था। एक मजदूर को अगर पच्चीस हजार रुपये महीने मिलते हैं ना, और पच्चीस हजार रुपये महीने वो खुद कमाने लग जाए, तो उस व्यापार की वाट लगा देगा जो दो लाख कमाने वाला व्यक्ति सामने खड़ा था, क्योंकि उसके ऑपरेटिंग कॉस्ट है और दूसरे व्यक्ति के ऑपरेटिंग कॉस्ट नहीं है। उसकी सैलरी इक्विवेलेंट मिल जाए, क्योंकि वो आठ घंटे काम करता है तब पच्चीस मिलते हैं, और दो चार घंटे काम करने के बाद ही पच्चीस मिल जाए तो वो सेटिस्फाई है। उस इंडस्ट्री को वो हर आदमी खराब कर देता है जिस इंडस्ट्री में एक स्मॉल स्केल माइंडसेट का व्यक्ति घुस जाए, क्योंकि उसको सामान्य जीवन जीना है। ये बात मुझे समझ में आई कि केवल एक ही तरीका है अपने बिजनेस को मल्टीप्लाई करने का, लोगों के साथ जुड़कर व्यापार करना। और जब मैं लोगों के साथ जुड़कर व्यापार करने लगा और बहुत सारे सेंटर मैंने डेवलप कर लिए, तो मैंने लोगों को बताने का प्रयास किया कि भाई मैंने ये काम ऐसे किया है।
लेकिन कहते हैं ना कि जब आप कोई भी चीज़ फ्री में किसी को बताते हैं लोग समझते नहीं हैं। मैंने अपने दोस्तों को कहा यार तुम भी ट्यूशन मेरे साथ पढ़ाते थे, मैं भी ट्यूशन आपके साथ पढ़ाता था, अब देखो मैं सेंटर चला रहा हूं और मेरे पूरे इंडिया में सेंटर हैं। मैं आपको बताऊंगा कि सेंटर की ब्रांचेस कैसे बनती हैं, फ्रेंचाइजी बिजनेस कैसे डेवलप होता है। मोबाइल इंडस्ट्री में पूरे इंडिया में दो ही कंपनी सबसे बड़ी बनी थी और आज आप चेक कर सकते हैं मैं उसमें लार्जेस्ट सेकेंड कंपनी हमेशा रहा। आज वो आएंगे शायद डायरेक्टर साहब यहाँ पर, मेरे पिछले 24 साल से मेरे कॉम्पिटिटर और मेरे साथ मेरे बड़े प्रतिद्वंदी, हमारी ब्रांचेस के कंपटीशन चलता था कि जा, या तो जहां हम पहुंच गए वो वहां आएंगे या जहां उन्होंने सेंटर खोला वहां हम जरूर खोलेंगे। और ये कंपटीशन था जो पहले खोलेगा दूसरा उससे बड़ा खोलेगा। कट्टर प्रतिद्वंदी लेकिन कट्टर दोस्त भी। जब मैंने लगा ना कि लोगों को बताना चाहिए काम करते कैसे हैं, तो उनमें से बहुत सारे लोगों ने सोचा कि हाँ, this is the right way to develop business by the multiplication. आप मल्टीप्लीकेशन केवल तभी कर सकते हैं जब आपको उसका तरीका पता हो। हर व्यक्ति चाहता है मेरा एक यूनिट दो हो जाए, दो से चार हो जाए, चार से आठ, आठ से दस, दस से सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार यूनिट हो जाएं, पर उसका सिस्टम नहीं पता तो कोई भी डेवलप नहीं कर पाएगा, कितना भी एक्सपर्ट हो। तो मैंने शुरुआत की एज अ बिजनेस कोच, ये बताना लोगों को कि किस तरह से बिजनेस को डेवलप किया जा सकता है, किस तरह से बिजनेस को नेक्स्ट लेवल ले जाया जा सकता है, किस तरह से लोगों की एसोसिएशन के साथ मल्टीपल यूनिट्स बनाई जा सकती हैं। तो जिन लोगों ने सुना, सीखा, समझा, उन्होंने इंप्लीमेंट किया और जिसने इंप्लीमेंट किया आज वो मल्टीपल ब्रांचेस चला रहे हैं। तो ग्रोथ करना ना व्यक्ति के हाथ में होती है। तो एज ए बिजनेस कोच मैंने समझाना शुरू किया कि बिजनेस का मल्टीप्लिकेशन कैसे करते हैं, किस तरह से सेल को जनरेट करते हैं, कैसे बिजनेस का सिस्टम डेवलप करते हैं और कैसे बिजनेस को नेक्स्ट लेवल लेकर जाते हैं। जर्नी शुरू हुई उन्नीस सौ निन्यानवे से, 2000 में एजुकेशन शुरू किया, 2003 में हम लोग मोबाइल टेक्नोलॉजी में आए, मैंने भी आपको बताया। उस समय कुछ ही समय में 48 सेंटर का आंकड़ा पार कर लिया, जिसको हम बावन तक लेकर गए। और 2012 में मेरे लाइफ में Turning Point आया। बहुत सारे लोगों के मन में एक प्रश्न होता है कि Amit Maheshwari सर ये बताएं कि एक ट्यूशन टीचर ने कोचिंग खोल लिया कोई बड़ी बात नहीं है, एक ट्यूशन टीचर ने टेक्निकल एजुकेशन कर लिया ये भी बड़ी बात नहीं है, सब्जेक्ट अलग है, एकेडमिक से आप टेक्निकल में आ गए समझ में आता है, क्योंकि कंप्यूटर इंस्टीट्यूट का युग था उस समय। देखो लोग कहते हैं ना कि सफलता के सिद्धांत मैंने खुद बनाए हैं, दुनिया के जितने सफल लोग हुए हैं उन्होंने सफलता के सिद्धांत बनाए नहीं है, वो बिना सिद्धांत के आकस्मिक सफल हो गए हैं, बाद में जिन तरीकों से सफल हुए थे वो सिद्धांत बन गए हैं। ये बहुत कड़वा सच है। हर व्यक्ति कहता है मेरी प्रिंसिपल, मेरी सक्सेस के ये प्रिंसिपल हैं। नहीं, जो आदमी सक्सेस हुआ है उसकी सक्सेस के पीछे जो भी उसने किया है और उस घटना से वो जो कामयाब हो गया है वो अपने आप प्रिंसिपल बन गए, लोगों ने उसको फॉलो करना शुरू किया। क्योंकि सैकड़ों ऐसे एग्जाम्पल हैं कि उन फार्मूलाज के अलावा किसी और ने कोई और फार्मूला इस्तेमाल किया और वो सफल हो गया, तो इसका मतलब केवल वही प्रिंसिपल नहीं थे, हर व्यक्ति ने जिस तरह सफलता हासिल की है वही उसका प्रिंसिपल बन गया। मेरा प्रिंसिपल केवल एक ही रहा कि बिजनेस का सिस्टम बनाओ, उसको डेवलप करो, लोगों को साथ में लो, जैसे एसोसिएशन हो सकती है एसोसिएशन करो और नेक्स्ट लेवल जाओ। और यही सिद्धांत मैं अपने बिजनेस में लगाने लगा। एक मेरा प्रोग्राम हुआ था सन 2012 में होटल महाराजा महाराष्ट्र में, मुंबई में मुंबई में मेरा प्रोग्राम था। उस प्रोग्राम में ठीक इस तरह से काफी सारे लोग बैठे हुए थे। वो पेड प्रोग्राम था, business development program, how to franchise your business. मेरा सबसे पेट टॉपिक यही रहा कि बिजनेस को फ्रेंचाइज कैसे करें। तो उस प्रोग्राम में काफी सारे लोग थे, हर व्यक्ति चीजों को सुन रहा था, समझ रहा था, लेकिन एक व्यक्ति बड़ी टेढ़ी नजर से ऑब्जर्व कर रहा था कि माहेश्वरी जी जो आप बात बता रहे हैं ना, ये बड़ा मजा आ रहा है सुनने में, मजेदार बात है ये, लेकिन रियलिटी में ऐसा होता नहीं है। कोचेस तो बोल देते हैं कि 100 फ्रेंचाइजी बनाओ, 200 फ्रेंचाइजी बनाओ, या कोचेस तो बोलते हैं कि सेल्स वन इज टू वन का रेशो होता है। जिस भी कोच ने यह कहा है कि सेल्स का formula one is to one sales ratio होता है, वो सबसे गलत फार्मूला है। जिंदगी में कभी ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप एक व्यक्ति से मिले और सेल हो जाए, 100 व्यक्ति से मिले 100 सेल हो जाए, असंभव है ये। ये सिर्फ motivation है। वन इज टू थ्री का सेल्स का रेशो कहते हैं कोई व्यक्ति तो ये बात मानी जा सकती है। वन इज टू फाइव कहता है, माना जा सकता है कि 5 लोगों से मिलते हैं एक से डील होती है। वन इज टू टेन कहते हैं और ज्यादा माना जा सकता है। वन इज टू ट्वेंटी कहते हैं और ज्यादा माना जा सकता है, क्योंकि आप में से हर व्यक्ति व्यापारी है, उसको पता है कि अगर मैं 10 क्लाइंट से मिलता हूं तो एक डील हो जाती है, या 5 से मिलता हूं तो एक होती है, 3 से मिलता हूं एक होती है। ऐसा असंभव है कि एक व्यक्ति से मिलता हूं और डील होती है, हर व्यक्ति से मिलता हूं डील होती है। ये फार्मूला ही गलत है। तो हम लोगों ने जब वो ट्रेनिंग प्रोग्राम कर रहे थे तो एक व्यक्ति बैठा हुआ था और अपने मन में बड़ा ओवर कॉन्फिडेंस में था कि माहेश्वरी जो भी आप बोल रहे हैं तो हवाबाजी है, असलियत में किसी भी बिजनेस को मल्टीप्लाई इस तरह से नहीं किया जा सकता। तो मैंने कहा सर आप मुझे बताओ आपकी प्रॉब्लम क्या है। कोर्स के बीच में डिस्टर्ब भी कर रहे थे बहुत ज्यादा। मैंने कहा आपकी प्रॉब्लम क्या है। उन्होंने कहा मैं इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी का डायरेक्टर ऑफ फ्रेंचाइजी डिपार्टमेंट हूं, अजय गुप्ता मेरा नाम है, ऑन कैमरा मैं बात बोल रहा हूं। और जिस कंपनी का मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हूं ना, उस कंपनी ने मुझे केवल फ्रेंचाइजी डेवलपमेंट के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी दी हुई है। और आपका मैंने एक प्रोग्राम देखा कि how to franchise your business, तो मुझे लगा समझ के आते हैं कि फ्रेंचाइजी बिजनेस होता कैसे है, जबकि मैं उस कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर हूं फ्रेंचाइजी डिवीजन का। मैंने कहा फिर प्रॉब्लम क्या है सर? कह रही प्रॉब्लम ये है कि मैंने 2 करोड़ रुपए की मार्केटिंग करवाई है कंपनी से, न्यूज़पेपर, बस शेल्टर, मैगजीन्स और बड़े-बड़े कॉर्पोरेट प्रोग्राम्स में स्पॉन्सरशिप, और उसके बाद हमने 10 शोरूम डेवलप किए हैं, और उस 10 शोरूम को डेवलप करने के बाद भी कंपनी घाटे में है क्योंकि मार्केटिंग कॉस्ट उससे ज्यादा बड़ी लगी हुई है। मैंने कहा फिर प्रॉब्लम क्या है? कंपनी ने मुझे 30 डेज का नोटिस पीरियड दिया हुआ है, either recover all the marketing expenses और यू विल बी टर्मिनेटेड। और आप कह रहे हैं कि आपने ऐसे ऐसे करके फ्रेंचाइजी बनती है 3 साल में 10, 20, 50, 100 फ्रेंचाइजी तक। मैंने कहा सर मैंने कहा नहीं है, मैं एक्चुअल में कर भी रहा हूं। उस टाइम नहीं बताया था मेरा ज्ञान इंस्टीट्यूट है, तो मैंने बताया ज्ञान इंस्टीट्यूट की हम 50 से ज़्यादा ब्रांचेस डेवलप ऑलरेडी कर चुके हैं। तो उनका कमेंट था कि इंस्टीट्यूट चलाना और शोरूम बेचना दोनों अलग काम है। इंस्टीट्यूट में बच्चे पढ़ने आते हैं जो आपसे छोटे हैं, और बिजनेस में वो लोग आते हैं जो हमसे सैकड़ों गुना बड़े हैं, और उनको हम फ्रेंचाइजी बेच रहे हैं। तो मैंने कहा सर आपकी जगह अगर मैं होता ना तो मैं शोरूम के 2 करोड़ रुपए की मार्केटिंग में कम से कम 50 शोरूम बना देता, और आज तक भी मेरा 2 करोड़ खर्च नहीं हुआ है मेरी मार्केटिंग में। मैंने कहा मैं इसके कम से कम 50 शोरूम बनाता 2 करोड़ की मार्केटिंग में, और मैं तो ये काम 8,000 रुपए के बल्क एसएमएस में कर सकता हूं।
कह रहे कैसे संभव है? मैंने कहा आप चैलेंज कर लो मुझसे। फिर डिनर हुआ, हमने डिनर किया साथ में और हमारा काम कंप्लीट हुआ। उन्होंने आउट ऑफ द बॉक्स मुझसे कहा कि माहेश्वरी क्या ये आप कर सकते हैं? मैंने ज्ञान इंस्टीट्यूट की अपनी ब्रांच में कॉल किया कि एक, एक लाख बल्क एसएमएस करो। We are Mettas Lifestyle, India's leading manufacturer of stainless steel modular kitchen, looking for franchisee now in Maharashtra. आप समझ रहे हैं क्या चीज है मेरे पास अभी, सिर्फ एक बल्क एसएमएस। और मैंने कहा, अ, अजय सर, अजय गुप्ता उनका नाम है, मैंने कहा अजय गुप्ता जी एक मेरा रिक्वेस्ट है, मुझे इसका टेक्निकल कुछ भी नहीं पता, आप मुझे बताओ शोरूम में कितने पैसे लगते हैं? उन्होंने कहा डेढ़ करोड़ रुपए। मैंने कहा आरओआई कितने दिन में आती है? उन्होंने कहा तीन साल में। मैंने कहा प्रॉफिट फ्रेंचाइजी को कितना देते हैं? कह रहे जी फोर्टी परसेंट। ये तीन बातें मैंने नोट कर ली खाली। और मेरे पास जैसे ही बल्क एसएमएस हुआ, मैंने कहा पांच मिनट रुको सर, अब ये फोन लगातार बजेगा। फोन कॉल उसी होटल में अटेंड में करता रहा, नाम नंबर लिखता रहा कि ठीक है आपको आधे घंटे बाद कॉल करते हैं। लगभग पिचहत्तर से ज्यादा कॉल्स मैंने रिसीव की। I got surprised कि ऐसा कैसे संभव होता है यार, पिचहत्तर कॉल आपने लीड निकाल दी। मैंने कहा कि डेढ़ करोड़ का एडवर्टीजमेंट करके भी पिचहत्तर कॉल हमारे पास नहीं आई और आपका पिचहत्तर कॉल आ गई। मैंने कहा सर मैं गारंटी करता हूं उस पिचहत्तर कॉल में से मैं बीस मीटिंग आज कल, आप कितने दिन है यहां पर? उन्होंने कहा मैं तीन दिन के लिए हूं। मैंने कहा अगले तीन दिन मैं भी इसी होटल में रुकूंगा और अगले तीन दिन में मैं आपको बीस लोगों की मीटिंग इसी होटल में कराऊंगा, इसी कॉन्फ्रेंस रूम में। तो ही गॉट कि यार ऐसा संभव ही नहीं है। मैं अपॉइंटमेंट देता रहा कि ठीक है, if you, if you are interested to get the franchisee of Mettas, you are invited to Hotel Maharaja conference room और you can contact me on this number. लगातार मेरे पास अगले तीन दिन में बीस मीटिंग मैंने की और मुझे पता था फ्रेंचाइजी में कोई प्रोडक्ट थोड़ी पूछेगा, फ्रेंचाइजी में पूछेगा कि इन्वेस्टमेंट कितनी है, प्रॉफिट कितना है, सपोर्ट एंड सर्विस क्या रहेगी, आरओआई क्या आएगा, बिजनेस कैसे डेवलप होगा, आपकी मार्केटिंग सपोर्ट क्या होगी, और मार्केटिंग सपोर्ट के बाद आप प्रोडक्ट के बाद आफ्टर सेल सर्विस कैसे देंगे। यही सवाल पूछता है हर इन्वेस्टर, इसके अलावा कुछ पूछता ही नहीं है। और अजय गुप्ता जी मेरे साथ थे। लगातार बीस मीटिंग करने के बाद मैंने तीन लोगों को शॉर्टलिस्ट किया। बालाजी सुब्रमण्यम चेन्नई से आए हुए थे, मुंबई आए हुए थे, महाराष्ट्र घूमने आए थे। बालाजी सुब्रमण्यम गोदरेज का शोरूम चलाते थे वो, अ, फ्रेंचाइजी, उनको शॉर्टलिस्ट किया। एक आर्चीज गैलरी, आप गूगल पे सर्च कर लीजिए आर्चीज गैलरी, उनको मैंने इनवाइट किया, उनको मैंने शॉर्टलिस्ट किया। और ऐसे पांच लोगों को शॉर्टलिस्ट करने के बाद मैंने उनको एक ऑफर दिया कि सर हम लोग महाराष्ट्र आए हैं और इस महाराष्ट्र में हम फ्रेंचाइजी शोरूम डेवलप करके जाएंगे। तो उनमें से सिक्सटी परसेंट लोगों ने मुझे कहा कि ठीक है हम दिल्ली में आके आपका सेटअप देखेंगे। मैंने कहा सर कोई फायदा नहीं है, आप आना मत दिल्ली, क्योंकि यहां से जो चेक लेगा उसी को इन्वाइट करूंगा मैं दिल्ली। तो बोले कि किस नाम से चेक आपको चाहिए और कितना एडवांस चाहिए। मैंने कहा सिर्फ फिफ्टी थाउजेंड का साइनिंग चेक चाहिए। अगर मेरा साइनिंग, अगर आपको मेरा प्रोजेक्ट पसंद नहीं आया तो आपका cheque as it is refund कर दूंगा, बैंक में भी डिपॉजिट नहीं करूंगा। तो बालाजी सुब्रमण्यम ने मुझे पचास हजार रुपए का चेक दिया और पूछा किस नाम से काटूं मैं चेक। तो मैंने कहा जी मेरी कंपनी का नाम तो है Gyan institute of technologies private limited, और हम बात कर रहे हैं modular kitchen की फ्रेंचाइजी की। तो मैंने बोला ज्ञान ओवरसीज। उन्होंने पचास हज़ार रुपये का चेक ज्ञान ओवरसीज का काट के मुझे हैंड ओवर कर दिया। और वो चेक जब वो चले गए, करेगी ठीक है हम सितंबर में आपके पास आएंगे, वो चेक उठा के मैंने अजय गुप्ता को दिया कि सर ये पचास हज़ार का चेक है, इसको फाड़ दो, क्रॉस कर दो, उनको वापस कर दो, जो करना हो कर लो। ये मेरा चैलेंज कंप्लीट हुआ और मैं चला दिल्ली वापस।